हिमाचल के कांगडा में पुलिस नशा तसकरों पर शिकंजा कसे हुए है इसी कड़ी में पुलिस ने कांगडा के इंदोरा थाने के अंतरगत नशा तसकरों के खिलाफ कारिवाई करते हुए एक गाड़ी से भारी मात्रा में हेरोईन बरामत की है जिसकी कीमत पचास लाख रुपए बताई जा रही है हलाकि गाड़ी का माली कि वह मुख्या रोपी तो मौके से फरार हो गए मगर पुलिस ने उसकी गाड़ी से 302 ग्राम हेरोईन बरामद करने में सफलता हासिल की इस पूरे मामले में पुलिस ने मुख्या रोपी के चार रिष्टेदारों को भी लगे हाथों गिरफतार कर लिया है काबिल गौर है की नशा तसकरी का मुख्या रोपी धर्मबीर उर्फ गोविंदा छनी वैली का रहने वाला है जिसके यहां से पुलिस ने कुछ दिन पहले ही चापे मारी पर करोडों की हेरोईन बरामद की थी और वो मोके से फरार हो गए थे बताते चले कि DSP देवराज की अगवाई में पुलिस की एक टीम ने आरोपी गोविंदा को पकड़ने के लिए उसके घर और उसके रिष्टेदारों के घर दबिश दी जिस दोरान घर के बरामदे में खड़ी आरोपी की क्रेटा कार की तलाशी ली तो उसमें से करीब 302 ग्राम चिट्थे की खेव पुलिस को बरामद हुई वहीं DSP देवराज ने बताया कि आरोपी गोविंदा पिछले काफी समय से नशे के कारोबार में सनलिप्त है और उस पर पहले से ही कई मामले दर्ज हैं कांगडा से समादाता दोलच चोहान की रिपोर्ट उसके भीकल जो क्रेटा है वो उसके किसी परिचित के घर में आंगल में खड़ी है वो इंफरमेशन क्रेडिवल और दुरुस्त थी इस इंफरमेशन को आधार बना कर हमने अपने टेम को साथ लेकर उसके रिष्टेदार के घर में हमने चापे मारी की वहाँ पर हमने क्रेटा गारी खड़ी पाई सिंस उसके चापी हमारे पास मौझूद नहीं थी तो हमने गारी का शिशा तोड़कर उसमें प्रवेश्ट किया और गारी के डैश बोड से हमें 302 ग्राम चिट्टा जो हमने बरामद किया और इसको आधार बनाते हुए हमने ग अधर में भिकल को रखा गया था उनको अंडर सेक्षेंट 25 में हमें फिक्स करते हुए क्योंकि अंडर जो एंडर सेक्षेंट 25 वह क्लेरी बोलता है कि कोई भी भिकल मेंस ऑफ कंवेंस बेल्डिंग या कोई स्पेस अगर किसी एंडर पीएस के बदार्त के लिए यूज किय जाता है तो अंडर 25 वुसको हम एक्यूज बनाईगों इसको इसको अधार बनाते हमने गोविंदा तथा श्रिष्ठा कुमारी अनामिका पवित कुमार और प्रिखा के ओपर हमने केस रिजिस्टर किया चाह इसमें चार एक्यूज को अरेस्ट किया गया है जबकि इस टाइम देखा जाए तो अप्रोक्सिमेटली 50 लैक्स के करीब है और मैं एक संकेत यहां से डिरेक्ट स्ट्रॉंग मैसेज देना चाहता हूं चंद्नी बासियों को तथा जितने भी यहां पे ड्रग पैडलर्स है जो ये नशे का वियापार कर रहे है कि अंडर 25 सेक्शन लिया जाएगा इसलिए मैं आप लोगों को यहां से राई देना चाहता हूं कि जो भी ड्रग पैडलर्स है उनका किसी भी प्रकार से बचाब ना करें उनके साथ कोई भी कनेक्शन ना रखें अपने घर बेल्डिंग स्पेस तथा किसी प्रकार की कोई भी मेंस और कन्बेंस को इस तरह के ड्रग पैडलिंग के लिए यूज करने ना दें अधर्वाइज एपके उपर भी स्ट्रॉंग मुकदमा रिजेस्ट्री किया जाएगा एसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घरने वादी पीडी बंक्वेट एंटर्प्राइब